रात को जैसे ही मेरा देवर मेरे करीब होने लगा और मुझे छूने लगा तो मैं डर सी गई। मैं उससे आहिस्ता से आवाज़ में बोली कि हट्टू, मेरे से ये सब कुछ गलत है, लेकिन वो कहाँ सुनने वाला था, बोला नहीं, भाभी बहुत सब्र किया है, मैंने आज नहीं रखूँगा। मैं भी बस ऊपर से ही उसको बोल रही थी कि दूर हो जाओ इंद्र से मेरे इरादे और मॉड कुछ और ही था और ये बात वो भी जानता था, क्योंकि इशारे करती रहती थी उसको। मैंने उनसे कहा कि मुझे दीवर की परेशानी हो रही है, इस पर क्या गुजर रही होगी इस बात की वजह से। इस बेचारे का तो कोई कसूर नहीं था ना। असल बात ये थी कि मेरा सिर्फ एक ही दीवर था, मेरी शादी को पाँच साल हो गए थे, मेरी सास को फोत हुए तीन साल हो चुके थे, मेरी कोई नंद नहीं थी। इस वजह से घर की सारी ज़िम्मेदारी और दीवर की भी देखभाल मेरे ज़िम्मे थी और मैं अपनी पूरे हक और सच्चाई के साथ खुश उसलूबी से इस ज़िम्मेदारी को पूरा कर रही थी। अब मेरे दीवर की शादी की उम्र हो गई थी, पर मसला ये हो रहा था कि दीवर का जहाँ रिश्ता करते अगले दिन ही इनकार हो जाता, क्योंकि एक तो मेरे दीवर को कम सुनाई देता था, इसको कानों में मुसीला था इस वजह से। अब जहाँ मैंने इस बार रिश्ता तय किया था, वहाँ से भी अगले दिन ही जब इन लोगों को मालूम हुआ दीवर को कानों का मसला है, कम सुनाई देता है, क्योंकि मैंने ज़रा इस बात को छपा रखा था। इस बार क्योंकि जहाँ भी रिश्ता करने जाते अगर ये बात बताते थे तो फौरन इनकार हो जाता था। ये बात मेरे शौहर ने मुझसे छिपाई थी, जबकि दीवर को बतार भी थी। इसी बात की परेशानी इन दोनों की थी और मुझे इस परेशानी से बचाने के लिए वो लोग ये बात मुझ छिपा रहे थे, क्योंकि अब मुझे समझ आ रहा था कि मसला बहुत संगीन है। इस बार कुछ ऐसा करना होगा कि जिससे ये मसला भी बीच में न आए और मेरे दीवर की शादी भी हो जाए। मैं अपने शौहर को तसल्ली देकर कमरे से बाहर निकल गई। सोचा कि दीवर से इस बारे में कुछ बात करती हूँ कि क्या करना है, कोई न कोई हल तो निकल ही आएगा इस मसले का। दूसरे दिन मेरी पड़ोसन ने मुझसे पूछा कि दीवर की शादी कब करवा रही हो, अब तो रिश्ता भी हो गया उसका तो। इसकी बात सुनकर मैं उदास हो गई। मेरी उदासी देखकर उसने मुझसे उसकी वजह पूछी तो मैंने उसे बता दी कि मेरे दीवर का वो भी रिश्ता टूट गया, क्योंकि तुम्हें पता तो है मेरे दीवर को कम सुनाई देता है, बस इसी वजह से लोग इनकार करके चले जाते हैं। मेरी बात सुनकर वो बोली कि तो लोगों को न बता या करो, कल को खुद ही लड़की शादी के बाद सीट हो जाए तुम्हारे दीवर के साथ उसको कौन सी इतनी बड़ी बीमारी है। इसकी बात सुनकर मुझे हंसी आई कि इस बार तो मैंने ये बात छिपाई थी, पर पता नहीं कैसे उनको फिर भी मालूम हो गई थी। लेकिन मैंने अपनी पड़ोसन को नहीं बताया और उससे चंद बातों के बाद बात ख़त्म करना चाहिए। जब उसने कहा तुम एक और काम करो, मैंने तजस से पूछा कौन सा? तो कहती, एक पीर बाबा का पता देती हूँ, तुम्हें इससे दम करवा दो, अपने देवर पर उससे असर होगा और तुम्हारे देवर की शादी भी हो जाएगी। मैंने ये सुनते ही फौरा उससे उस पीर बाबा का पता ले लिया और देवर से इस बारे में बात की तो उसने साफ इनकार कर दिया इस काम को करने से। पर मैंने बहुत ज़िद की और उसको थोड़ा जज्बाती भी किया कि मैं तो तुम्हारा भला चाहती हूँ, तुम्हारे लिए सब कर रही हूँ, लेकिन तुम्हें कोई परवाह नहीं, अपनी भाभी की बात माननी नहीं तुमने। ऐसी दो चार बातें मज़ीद करके उसको अपनी बात के घेरे में ले लिया।